हेलो दोस्तो मैं राधिका जैन आज आपके लिए अल्सी से होने वाले कुछ फायदे लेकर आई हूँ अल्सी का सेवन हम कई हजारों सालों से करते आ रहे हैं अल्सी के दाने छोटे भूरे रंके होते हैं अल्सी, ओमेगा 3, पैटी आसिद, विटामिन B1, प्रोटीन, फाइवर, मैगजीन, फासफोरस आधी भरपूर मातरा में पाय जाते हैं अल्सी में रेशो की मातरा अधिक होती है इसलिए हम इसका उपयोग सीधे इसके बीजो को चबा कर या भूजन में इस्तिमाल करके या फिर इसको तेल के रूप में भी इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आप इसके अधिक लाप प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको इसे अपने आहर में शामिल करना चाहिए इसलिए अलसी खाने का तरीका और इसके फायदे जानना जरूरी हो जाता है ओमेगा 3 पैटी एसिद समाने रूप से मांसाहारी खादे पदार्थों में पाये जाता है लेकिन अलसी में यहाँ सबसे अच्छा स्त्रोथ है यही कारण है कि शाकाहारी लोगों को अलसी का सेवन अपने आहार में करना चाहिए अलसी को किस प्रकार से खाया जा सकता है कुछ लोग साधी अलसी को खाना पसंद नहीं करते ऐसे लोगों को अलसी भून कर सेवन करना चाहिए ऐसा करने से अलसी स्वादिश्ट हो जाती है इसका स्वाध भी कुरकुरा हो जाता है और यह खाने में बहुत आसान उपयोगी हो जाता है इसके अलावा अलसी को पीस कर उसका पाउडर बनाकर इस्तिमाल करना बहुत ही अच्छा तरीका होता है इसके लिए आप गर्म पानी के एक गिलास के साथ एक चमच अलसी के पाउडर का इस्तमाल करें लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना होता है कि अलसी का पाउडर अधिक ना हो क्योंकि यह पाउडर जल्दी खराब हो जाता है फलो के रस में भी अलसी के पाउडर को मिक्स करके सेवन किया जा सकता है इसके लिए एक गिलास जूस में एक चम्मच अलसी के पाउडर का इस्तमाल करें अगर आप दही खाना पसंद करते हैं तो आपके लिए अलसी का रायता अच्छा विकल्प हो सकता है अलसी को रायते में इस्तमाल करने के लिए एक कप कसी हुई लौकी, एक कप दही, आधा चम्मच मोटी बिसी अलसी, आधा चम्मच काला नमक और थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर रख दें इसे एक घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख दें फिर इसका सेवन करें अलसी में कार्बो हाइडरेट की मातरा अधिक होती है और शक्कर की मातरा नियुन्तम होती है इसके स्वास्त लाबो को प्राप्त करने के लिए आप इसका इस्तमाल रोटी या पराठे के रूप में भी कर सकते हैं इसके लिए आटे को गूदते समय, अलसी को पिसकर आटे में मिक्स कर लें। अलसी का सेवन चाय के रूप में भी किया जा सकता है। इसके लिए दो कप पानी में एक चम्मच अलसी का पाउडर डालकर धीमी आज में तब तक पकाएं, जब तक पानी आधा न रह जाए। इसके अलावा एक गिलास गर्म दूद में एक चमच अलसी का पाउडर मिलाकर पीने से सेरोटोनिन का इस्तर बढ़ता है जिससे आपको नीन दच्छी आती है जब आप अपने आहार या सलाव में अलसी को शामिल करते हैं तो या आपके स्वास्त के लिए बहुत ही अच्छा तरीका होता है अपने सलाव को एक अच्छा फ्लेवर देने के लिए एक चमच भुनी हुई अलसी का पाउडर उसके उपर छिड़क दें आप इसका इस्तमाल सबजी के ग्रेवी में भी कर सकते हैं अलसी खाने से हमें बहुत से लाप राप्त होते हैं अलसी खाने के फायदे त्वचा के लिए भी होते हैं इसमें विटामिन भी होता है जो हमारी त्वचा के रूखेपन और ज्वलन को दूर करता है इसके साथ ही अलसी के तेल का इस्तेमाल कील मुहासों को आसानी से दूर करने के लिए कर सकते हैं और इससे आपकी तोचा खिलने लगती है इसका इस्तेमाल करने से बालो का रुखापन भी दूर होता है अलसी में हाई फाइबर की मात्रा होती है जो हमारे वजन को नियंत्रित करती है साथ ही इसके सेवन करने से भूख कम लगती है अलसी कोलेस्टरॉल को भी कम करता है इसके सेवन से हेदय सम्मंदी रोकों को आसानी से कम किया जा सकता है अलसी में भिन प्रकार के एंटिवाइरल और जिवाणू रोधक कुण पाये जाते हैं जब हम इसका निवमित रूप से सेवन करते हैं तो बार-बार होने वाली सर्दी और फ्लू से आसानी से बचा जा सकता है अलसी उच्च रक्त चाप पर भी नियंतरन रखता है इसके साथ ही बुढ़ापे में होने वाली जोडों के दर्द से भी यह राहत दिलाता है अलसी के तेल में एंटि आक्सिडेंट पाया जाता है इसका सेवन करने से विभिन प्रकार के होने वाले कैंसर जैसे प्रोस्टेट कैंसर, सन कैंसर, स्किन कैंसर आदि से बचा जा सकता है अलसी के दैनिक सेवन से टाइप टू मधुमे के रोग्यों में रक्त शरकरा के स्तर में सुधार लाया जा सकता है अपनी दवायों के साथ अलसी के बीच का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सला अवश्य ले अलसी के बीजों में अल्फा लिनोलेनिक एसिट के साथ साथ प्रोटीन और फाइबर भी शामिल होता है जो उच्चे रक्त शरकरा को नियंतरित करने के लिए बहुत ही सक्षम है अपनी दवायों के साथ अलसी के बीच का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सला अवश्य ले अलसी के बीच फाइबर से नहीत होते हैं जो स्वस्थ पाचिन तंतर के लिए आविश्यक है या आतों के माध्यम से होजन को जाने में मदद करते हैं इसके इलावा स्वास्त को बनाए रखने में भी मदद करते हैं अलसी के बीच और तेल दोनों ही कब्च से राहत दिलाने में साहयक हैं या फाइबर युक्त है अल्षी के बीच के दुश्परभाव से बचने के लिए इनके सेवन के साथ बहुत मात्रे में पानी भी पीना चाहिए अल्षी के सेवन से कुछ नुकसान भी होते हैं गर्वती महिलाओ और इस्तनपान करा रही महिलाओ को अलसी के बीच या फिर अलसी के तेल की खुराक लेने से बचना चाहिए। रक्त को पतला करने वाली दवाई का सेवन कर रहे लोगों को इसका सेवन अपने डॉक्टर से परामर्ष लेकर ही करना चाहिए। क्योंकि यह रक्स्त्राओ के खत्रे को बढ़ा सकता है। मदू में दवा के साथ साथ अलसी के बीच का प्रयोग करती समय रक्त में शरकरा के स्थर की जाच कराते रहें। क्योंकि अलसी के बीच में उच्च मात्रा में फाइबर पाया जाता है। स्वास्ते उद्देशों के दिए अलसी के बीच का सेवन करते समय पर्यापत मात्रा में पानी पीना चाहिए यह थे अलसी खाने के कुछ फायदे और नुकसान इसी के साथ मैं राधिका जैन आपकी अच्छी सेहत की कामना करती हूँ अगर आपको मेरी वीडियो पसंदा रहे हैं तो मेरी हेल्ट इप्स चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद